कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, वा खाए बौराए नर या पाए बौराए। तो यहाँ देखिए कनक कनक साथ में लिखा है ना, कनक कनक, तो दो बार आया हुआ है। हमने बोला ना पेयर, एक जोड़ा अपने साथ लेकर एक शब्द चलता है। जब भी यमक आएगा तो अपने साथी को लेकर ही आएगा, मतलब वो साथ में एक अपना शब्द जो है अपने तो आएगा, एक शब्द और एक्स्ट्रा लेकर वो आएगा, तो यानी वो हुआ तो आपका यमक हुआ, ठीक है। तो यहाँ कनक, कनक का एक अर्थ क्या है, धतुरा, दूसरे का अर्थ है सोना। 100 गुनी मादकता थे, यानी जो यहाँ कहने का मतलब ये है कि जो धतुरा है, ठीक है, आदमी खाने से सोना, जो लोभ का मद है, जो लालच है, सोने का नशा है, वो 100 गुना अधिक है। किससे? भांग के नशे से, ठीक है। जो भांग होता है, धतुरा है, वो भांग है एक प्रकार का, ठीक है, तो नशा है, ठीक है, उससे भी 100 गुना अधिक यहाँ बताए हैं, ठीक है, कि 100 गुना अधिक है। और ठीक है, वाह खाए बौराए नर या पाए बौराए, यानी देखिए धतुरा जो होता है, भांग होता है, उसको खाने से नशा होता है, ठीक है, उसमें आदमी बावला हो जाता है, जब ज़्यादा अगर खा लिया तो पागल हो जाता है। लेकिन इसमें क्या है, इसके जो सोना है यानी धन का जो लालच है, इसको सिर्फ प्राप्त करने की, ठीक है, इसको खाने की जरूरत नहीं, सिर्फ प्राप्त करने के लालच में आदमी क्या होता है, मनुष्य जो है वो पागल हो जाता है। हेलो my dear student, मैं हूं चांदनी, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel mindmaker guruji में। हम लोग अलंकार को पढ़ रहे थे, तो अलंकार की अभी परिभाषा मैंने आपको बता दिया कि अलंकार किसे कहते हैं, उसकी परिभाषा क्या है, और अलंकार के प्रकार मतलब उसके टाइप कितने हैं, तो शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार, हमारे तीन बताया था मैंने। तो हमारा जो है शब्दालंकार, ये पहला टाइप हमारा चल रहा है, उसके प्रकार शब्दालंकार। तो मैंने शब्दालंकार में आपको अनुप्रास अलंकार को बता दिया और उसकी जो भेद थे 5, वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो अब हमारा शब्दालंकार का जो दूसरा भेद है वो यमक अलंकार, ठीक है, यमक अलंकार। आज हम लोग यमक अलंकार को पढ़ते हैं, ये हमारा दूसरा है यमक अलंकार। तो इसकी हम परिभाषा देखते हैं यमक अलंकार की, कि इसे हम कैसे पहचानेंगे, अगर एग्जाम में आ जाता है, पूछा जाता है, तो इसे हम कैसे पहचान पाते हैं कि यमक अलंकार ये है। देखिए, जहां एक शब्द दो या दो से अधिक बार आए, एक शब्द की बात हो रही है, दो से या दो से अधिक बार है, किंतु अर्थ जो होता है उसका अलग अलग हो, एक समान अर्थ नहीं होना चाहिए। दो शब्द आएगा एक ही जैसा, लेकिन उसका अर्थ क्या होगा, अलग अलग हो, वहाँ यमक अलंकार होता है। तो देखिए यहाँ पे हमने बोला ना शब्दालंकार हमारा चल रहा है, तो शब्दालंकार यानी यहाँ शब्द की बात हो रही है। मैंने बताया था ना कि जहाँ शब्द से काव्य में चमत्कार उत्पन्न हो, यानी उसकी सुंदरता जो बढ़ जाता है, काव्य की हमारी जो शोभा होती है वो बढ़ जाए, तो हमारा कौन सा अलंकार है, तो वो शब्दालंकार है।
तो हमारे यहाँ पे क्या चल रहा है, शब्द। तो यानी शब्दालंकार में शब्द की बात हो रही है। तो शब्द से देखिए यहाँ पंक्ति जो है, जो पंक्ति में हमारा शब्द आया है उससे क्या है, हमारे काव्य की जो है पंक्ति की शोभा है वो बढ़ गई है, ठीक है। लेकिन किंतु अर्थ देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है अर्थ अलग अलग, ठीक। अर्थ जो दोनों के सेम अर्थ नहीं होंगे, अलग अलग होगा। एक अर्थ अगर दूसरा है तो उसका अर्थ होगा। और पहले देखिए यमक को आप पहचानेंगे कैसे, उसका ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। यमक को पहचानने का ट्रिक, यमक का अर्थ क्या होता है, दो। यमक का अर्थ क्या होता है, दो होता है, ठीक है। यहाँ मैंने नीचे लिखा हुआ दो, यानी युग्म, युग्म यानी आप समझो उसका मतलब जोड़ा, युग्म जो है जोड़ा, जोड़ा किसी पेयर, जो आप समझते हैं ना किसी चीज का जोड़ा, तो जो पेयर कहते हैं एक जोड़ा दो जोड़ा। जैसे अगर कान की इयररिंग लेते हैं या जो बालियां हैं तो दोनों ऐसा नहीं कि अलग अलग सेम होने चाहिए, ठीक है। अगर आप सूच पहनते हो तो ऐसा नहीं कि एक में सूच दूसरा पहने एक दूसरा वो एक जैसा। देखिए यहाँ पे लिखा है मैंने काली घटा का घमंड घटा, ठीक है। तो यहाँ घटा शब्द आया है, फिर यहाँ भी घटा शब्द आया है, सेम सेम आएगा, दो शब्द होंगे लेकिन सेम सेम होंगे, यानी उसका जोड़ा एक अगर आया है तो आप यही पहचानोगे कैसे कि अगर एक आया है तो उसका दूसरा जोड़ा होगा, तभी वहां वो यमक अलंकार होगा। अगर एक शब्द है आया है लेकिन उसके कई अर्थ निकलते हैं तो श्लेष हो जाता है। लेकिन अगर आप यमक को कैसे पहचानोगे, उसका क्या है, जोड़ा होना चाहिए, पेयर होना चाहिए। अगर एक शब्द पंक्ति में आया हुआ है तो दूसरा आपको वो मतलब दर्शाएगा ही, अगर वो यमक अलंकार है तो। अगर वो यमक अलंकार है तो हमारा दूसरा शब्द उसमें बताएगा कि ये घटा। तो यहाँ मैंने देखिए लिखा है युग्म यानी जोड़ा, पेयर साथ होना चाहिए। एक पेयर, जैसे कोई भी हम लोग पेयर का सामान लेते हैं तो दोनों साथ होना चाहिए, तो ये भी क्या है, साथ साथ चलता है और ये खुद बताएगा। हमारी जो पंक्ति होती है उसमें ये खुद बताएगा कि हम यमक है, मतलब कि दो दिखाएगा आपको, एक यहाँ घटा लिखा है तो वहाँ भी घटा, ऐसे तीन बेर खाती थी, तीन बेर खाती यहाँ लिखा है ना, तो बेर देखिए यहाँ पे लिखा है तो एक इसका एक जोड़ा और होगा, वो दूसरा जोड़ा यहाँ बेर आएगा ही आएगा। तो ये हमारा क्या होगा, अगर जहाँ भी आप देखो पंक्ति में दो शब्द आपको एकदम सेम सेम दिखे, मतलब एक साथ, वो एक तो अपने खुद रहेगा, अब साथ अपना एक और रूप लेकर वो चलेगा, मतलब अगर घटा है तो एक घटा शब्द उसका एक साथ और होगा ही होगा, ये जरूरी ही है, ये आना ही आना है। यमक है तो आएगा। एक पुनरुक्ति होता है, मैं वहां पर उसको जब पढ़ाऊंगी तो बताऊंगी कि यमक और पुनरुक्ति में आपको अंतर कैसे आप पहचानोगे, ठीक है। पहले यमक को हम देखते हैं, तो यमक में मैंने बता दिया, लेकिन अर्थ क्या होते हैं उसके अलग होते हैं, और पुनरुक्ति में जो होता है वो उसमें अर्थ जो होता है उसमें कोई अर्थ नहीं होता है, वो अलग नहीं, वो सेम होता है, बस ऐसी सुंदरता उसकी बढ़ जाती है। मैं यहाँ बता दे रही हूँ फिर भी थोड़ा सा आपको जानकारी के लिए, क्योंकि मैं यमक बता रही हूँ इसलिए मैंने बता दिया। लेकिन इसमें क्या होता है, ये दो शब्द तो आएंगे एक जैसे सेम सेम, लेकिन जो हमारा है इसके अर्थ जो होता है वो अलग होता है, यही चीज है। अब देखिए हम इसकी पंक्ति की बात करते हैं। पहला देखिए हमारा जैसे एग्जाम्पल है, जैसे काली घटा का घमंड घटा। देखिए पंक्ति में अगर पंक्ति भी आप पढ़ोगे तो काली घटा का घमंड घटा, यानी वर्षा ऋतु की जो इसकी पंक्ति है मैं बता दे रही हूँ, वर्षा ऋतु की समाप्ति पर शरद ऋतु का आगमन होता है, ठीक है। तो उसी के बाद होता है काली घटा, यानी घने बादल, यानी काली घटा का जो है, यहाँ एक घटा का अर्थ क्या है, घने बादल, और दूसरी घटा का क्या अर्थ है, कम होना, मतलब कम होना। तो यानी जो वर्षा की समाप्ति पर, ठीक है, जब वर्षा काल है जो समाप्त हो जाता है तो शरद ऋतु का आगमन होता है, ठीक है। तो काली घटा का यानी घने बादल का घमंड क्या हो गया, कम हो गया है, यानी घटा। यानी देखिए पंक्ति में अगर आप ऐसे भी समझ सकते हो, पंक्ति में खुद वो बताया गया कि क्या यहाँ घमंड है तो घमंड के बाद क्या होगा, कम हो गया, यानी घमंड उसका कम हो गया। और काली घटा है तो यानी घने बादल हो गया ना, घटा का अर्थ घने बादल। तो यहाँ क्या है, काली घटा का घमंड घटा, यानी वर्षा ऋतु की समाप्ति पर शरद ऋतु के आने पर घने बादल का क्या हो गया, घमंड कम हो गया है, ये है, ठीक है। यहाँ कम हो गया, यहाँ घटा, ठीक है, घने बादल, ये हमारा दो निकल के अर्थ आए। अब दूसरा में हम देखते हैं, तीन बेर खाती थी, वे तीन बेर खाती है। आपको ये जो पंक्ति होती है या अलंकार को पहचानने का, इसको बहुत अच्छे से आपको पहले पढ़ना होगा, तभी तो आप समझ पाओगे कि क्या कह रहा है, ठीक है। तो तीन बेर खाती थी, ठीक है, थी, वे तीन बेर खाती है। अब इसमें देखिए समझिए, तीन बेर, बेर बेर का अर्थ होता है समय, ठीक है। अगर जो बच्चे गांव के होते हैं या उनको पता होगा कि बेर को क्या कहा जाता है, मतलब समय होता है। लोग गांव में बोला जाता अभी भी, इतनी बेर हो गई, अभी ना आई काम के लिए, खेती में नहीं गई, इतना बेर हो गया, सब होते बोलते हैं। गांव के बच्चे जानते होंगे, उनके घर में ये जो होता है ना बेर समय, एक पहर दो पहर, अरे इतना बेर हो गया, अभी ना भैल उ भैल, ऐसे ऐसे लोग बोलते हैं अपनी बोलचाल की भाषा में। यहाँ जो है बेर का अर्थ क्या है, समय है, ठीक है, यहाँ पे समय है। और यहाँ पर बेर का जो अर्थ है वो फल है, हमारा फल। फल आप जानते होंगे कि बेर, इसको मतलब ऐसे खड़ी भाषा में बेर बोलते हैं हम लोग, लेकिन क्या होता है कि आप जानते होंगे बैर, अभी जो शिवरात्रि है ना फरवरी में, ये इसका मौसम चलता है, बहुत ज़्यादा होता है, तो ये बैर, बैर आप लोग जानते होंगे बैर, अगर बेर नहीं तो बैर, बैर आपको जो भाषा हम लोग की है बैर, बहुत लोग बोलते हैं बैर, तो ये बैर है, वही फल, यानी फल की बात हो रहा है। तो अब इसका अर्थ है देखिए, तीन बेर खाती थी, एक समय था मतलब वो तीन बार खाती थी, मतलब तीन पहर खाती थी, तीन बेर होता है ना, अरे एक बेर हो गल, दो बेर हो गल। जैसे गांव के बच्चे होंगे तो ये भाषा को समझ जाएंगे तुरंत कि हाँ समय की बात मैम सही बोली, समय की बात किया जा रहा है यहाँ पर। तो तीन बेर खाती थी, एक समय था कि वो तीन बार मतलब खाती थी, तीन टाइम खाती थी यानी, ठीक है। अब क्या है, वे तीन बेर खाती है, अब ये ऐसा आ गया है कि वो क्या है, तीन बैर, मतलब यानी तीन से तीन, सिर्फ तीन बैर खाकर वो रह रही है, मतलब अपना जीवन व्यतीत कर रही है, सिर्फ तीन पीस, ठीक है। यहाँ तीन बेर खाती है यानी तीन बैर खाली खाकर रह रही है, यहाँ बैर खाकर रह रही है। और यहाँ तीन बेर खाती थी, या तीन बेर मतलब तीन टाइम खाना खाती थी, समय था एक था, लेकिन अब क्या है कि यहाँ सिर्फ बैर खाकर रह रही है, ये बात यहाँ कहा जा रहा है, ठीक है। और हमारा तीसरा देखिए उदाहरण, माला फेरत जुग भया मीठा न मन का फेर, करका मन का डार दे मन का मन का फेर। ये आप जानते होंगे किसकी पंक्ति हो, कबीरदास की है, ठीक है, हमारा कबीरदास की है। तो माला फेरत, इसमें देखिए मन का एक मन का हृदय है। देखिए इस पंक्ति में बता रहा है ना, एक आया यहाँ पे बेर तो वहां पर भी बेर आया है, साथ साथ अपनी लेकर चल रहा है, एक जोड़ा साथ लेकर चलता है हमेशा। और यहाँ पे देखिए मन का है, तो आप पंक्ति अगर ऐसे दिया, माला फेरत जुग भया मिटा न मन का फेर, करका मन का डार दे मन का मन का, दो बार आप देखोगे मन का यहाँ भी लिखा हुआ है, मन का वहाँ भी लिखा हुआ है, तो आप समझोगे कि दो बार दिया है तो यानी ये यमक ही होगा। तो मन का हमारे अर्थ क्या हुआ, एक हृदय हुआ, यानी मन, मन का फेर यानी मोती, एक मोती होता है, मनका को क्या होता है बोलते हैं, मोती भी बोलते हैं, ठीक है, पहले के लोग जानते होंगे इस भाषा को। तो यहाँ माला फेरत जुग यानी एक लंबे समय से अगर कोई व्यक्ति जो है एक लंबे समय से अगर हाथ में मोती की माला का लेकर वो जाप करता रहे या घुमाता रहे, ठीक है, अगर घुमाता रहे तो क्या उसके मन का जो भाव है वो विचार है वो बदल जाएंगे, हो जाएगा। जब तक उसके मन में अगर छल, द्वेष, ईर्ष्या, घृणा अगर कुछ भी भरा हुआ है तो उसका मन का जो भाव है वो नहीं बदलेगा, उसकी जो परेशानी होगी, उसकी समस्या है वो कुछ भी हल नहीं होगा, ठीक है। यही कह रहे हैं कबीरदास जी के कर का मन का, अगर वो मन का अपने हृदय की माला का अगर एक बार वो जाप करता है, अपने मन के हृदय की माला का अगर जाप करता है तो उसका मन क्या होता है, उसके मन का भाव बदलता है, ठीक है, उसकी जो परेशानी होगी वो हल। अगर वो यही कह रहे हैं कि अगर ईश्वर की माला का जाप करे, ठीक है, अगर अपने अंदर कुविचार भर के, कुविचार यानी वही छल, ईर्ष्या, द्वेष, अगर जो भी अपने पाप मन में रखकर अगर वो ईश्वर की माला का जाप कर रहा है, ठीक है, मोती की माला का, तो कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है, कुछ भी नहीं। अगर हृदय की माला का जाप करता है तो उसका सब कुछ होगा, उसके मन के भाव जो है बदलेंगे। लेकिन अगर वो कुविचार भरे पड़ के अगर ईश्वर की जाप का माला करता है तो कुछ भी नहीं होने वाला। तो यही इस पंक्ति का अर्थ है, मोती है और मन का ये हृदय है, तो व्यक्ति की कुछ नहीं होगा। यहाँ पे कबीरदास ने यही बताया। हमारा चौथा उदाहरण देखते हैं, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, वा खाए बौराए नर या पाए बौराए। तो यहाँ देखिए कनक कनक साथ में लिखा है ना कनक कनक, तो दो बार आया हुआ है, हमने बोला ना पेयर, एक जोड़ा अपने साथ लेकर एक शब्द चलता है। जब भी यमक आएगा तो अपने साथी को लेकर ही आएगा, मतलब वो साथ में एक अपना शब्द जो है अपने तो आएगा, एक शब्द और एक्स्ट्रा लेकर वो आएगा, तो यानी वो हुआ तो आपका यमक हुआ, ठीक है। तो यहाँ कनक, कनक का एक अर्थ क्या है? धतुरा, दूसरे का अर्थ है सोना। सौगुनी मादकता थे, यानी जो यहाँ कहने का मतलब ये है कि जो धतुरा है, ठीक है, आदमी खाने से सोना, जो लोभ का मद है, जो लालच है, सोने का नशा है, वो 100 गुना अधिक है। किससे? भांग के नशे से, ठीक है। जो भांग होता है, धतुरा है, वो भांग है एक प्रकार का, ठीक है, तो नशा है, ठीक है, उससे भी 100 गुना अधिक यहाँ बताए हैं, ठीक है, कि 100 गुना अधिक है। और ठीक है, वाह खाए बौराए नर या पाए बौराए, यानी देखिए धतुरा जो होता है, भांग होता है, उसको खाने से नशा होता है, ठीक है, उसमें आदमी बावला हो जाता है, जब ज़्यादा अगर खा लिया तो पागल हो जाता है। लेकिन इसमें क्या है, इसके जो सोना है यानी धन का जो लालच है, इसको सिर्फ प्राप्त करने की, ठीक है, इसको खाने की जरूरत नहीं, सिर्फ प्राप्त करने के लालच में आदमी क्या होता है, मनुष्य जो है वो पागल हो जाता है, ठीक है। वही यहाँ पे कहा गया है, अगर ये सोना है, ठीक है, अगर अभी देखते हैं कि पहनकर बाहर जाओ तो क्या होता है, लूटने के लिए चोर चक्के पीछे लग जाते हैं, लूट लिए जाते हैं। सोना में क्या होता है, उनकी भावना आ जाती है चोरी करने की। चोर अगर देख लेता है आपके पास सोना है तो उसके अंदर क्या भावना जागृत होगी ना, चोरी की भावना आ जाती है। ठग क्या करेगा, देखेगा तो ठगने का विचार करने लगेगा। आप परिवार में ही देख लीजिए, अगर ज़्यादा धन होते हैं, सोने होते हैं, तो परिवार में क्या होता है, कलह हो जाता है, कलह हो जाता है। यहाँ पे यही बताया गया है कि सोने का जो ये मद है, जो नशा है, ये धतूरे से भी अधिक बताया गया है इसमें। बस यही है, क्योंकि ज़्यादा धन भी अच्छी बात नहीं है। तो यहाँ है कि सबको अगर सोना चोर देखेगा तो उसके में चोरी की भावना आ जाएगी, ठग देखेगा तो ठगने की बात सोचने लगेगा। अगर बाहर सोना चांदी जाइए तो देखिए चोर तुरंत लूट लेगा, अगर आप उसे नहीं दे रहे हो तो उसमें आपकी जान जाने की भी संभावना रहती है, गला काट देते हैं, ये है। और अगर घर में देखिए ज़्यादा धन है आपके पास, पैसे सोने चांदी है, तो होता है ना कि कलह हो जाता है, परिवार में ईर्ष्या द्वेष होती है, क्या क्या होने लगते हैं। तो शंकराचार्य ने भी ये बात कहा है, उन्होंने ये धन के बारे में उन्होंने बताया है कि धन ज़्यादा मतलब अच्छी नहीं है, धन से क्या होता है, मनुष्य के अंदर जो होती है वो घर में कलह, यानी पुत्र जो है हमारा पुत्र, बताए हैं शंकराचार्य ने कि पुत्र भी जो है माँ बाप को छोड़ देता है। धन लोभ यानी सोने चांदी आभूषण जो भी ये है हमारा पैसा, उसकी वजह से पुत्र क्या होता है, अपने माँ बाप को छोड़ देता है। शंकराचार्य ने भी ये चीज बताई हुई। तो यहाँ पर ये इसी हमारे जो ये पंक्ति है, ये धतुरा सोना को लेकर यही बात कहा गया है कि कनक कनक ते सौ गुनी मादकता था, यानी जो हमारा सोने का यानी धन का लालच है वो भांग के नशे से भी 100 गुना अधिक होता है। आदमी धतुरा को खा के पागल होता है और यहाँ पे क्या है, सोने को सिर्फ प्राप्त करने की यानी उसको देख कर ही आदमी उसकी लालच में पागल हो जाता है, यही है। तो हमारा ये जो यमक है, मैंने आपको बताया कि यमक का क्या अर्थ होता है, दो होता है, ठीक है। और यमक का अर्थ दो होता है, ये अपने साथ एक लेकर ही चलेगा, अपने साथी को लेकर चलता है। घटा है तो घटा एक, इसका साथी शब्द जो होता है वो आएगा, ये पेयर में हमेशा होता है, ठीक है। ये देखिए हमारी चौथी पंक्ति थी, ये मैंने आपको यमक का बता दिया। अब मैंने ये जो चार आपको उदाहरण दिया है तो आप यमक अलंकार को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक आप जरूर कीजिएगा, ताकि मैं आपको फिर से ऐसी वीडियो में आपके लिए, अगर आप लाइक करोगे तो मेरा मोटिवेशन जो होता है बढ़ेगा कि हाँ बच्चे को समझ में आ रहा है और मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगी, तो एक लाइक में कुछ जाता नहीं, तो आप एक लाइक कर देना, ठीक है। तो मैं आपको बता दे रही हूँ, एक बार रिवीजन करा रही हूँ कि यमक को आप कैसे पहचानोगे। यमक का अर्थ क्या होता है, दो होता है, यानी युग्म जोड़ा, ठीक है। वो दो मतलब साथ में एक पेयर को लेकर चलता है, ठीक है, दो या दो से अधिक बार है, किंतु उसका अर्थ जो होता है अलग होता है। ये बात आप पंक्ति में ही छुपी होती है। पहले पंक्ति को आप क्या करोगे, ये जो हमारा पंक्ति दिया हुआ है कविता का, इसको हम अच्छे से पढ़ेंगे कि काली घटा का घमंड घटा, यानी घटा यहाँ काले के शब्द दिया है तो यानी घने बादल हो सकता है, वहाँ घमंड दिया यानी कम हो सकता है। तो हमारा जो दोनों अर्थ हुआ, घटा का अर्थ यहाँ घने बादल हुआ, यहाँ जो हुआ कम होना हुआ, ठीक है। यहाँ पे हो गया ये बेर, एक समय की बात करी थी, वहाँ बेर यानी बैर जो था फल की बात मैंने किया, ठीक है। यहाँ मन का हृदय और वहाँ मन का एक मोती बोला जाता है, मोती की माला, ठीक है, उसे बोला। और कनक कनक, ठीक है, यहाँ कनक के दो अर्थ मैंने बताया, एक पहला था धतूरा और दूसरा था सोना, कि वे तो यही है आपको बस। आप हमें नहीं लगता है कि आपको यमक अलंकार नहीं समझ में आया होगा, तो हमें लगता है आपको यमक अलंकार बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये हमारा यमक अलंकार कंप्लीट हुआ। अब हम इसके तीसरे भेद यानी श्लेष अलंकार की बात करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, ताकि वो भी अगर हिंदी को सोचते हैं कि बहुत कठिन है अलंकार रस छंद, तो आप अगर उनको शेयर करते हो तो वो भी ये बातों को समझ जाएंगे कि अलंकार जो है बहुत कठिन नहीं है, ठीक है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस तरह की वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।